नमस्का दोस्तों खादिक स्वागत है हमारी स्यूटूप चैनल घहरेलू इलाच पर दोस्तों मैं हूँ राकेज जैस्वाल और आज के सुड़े में आपको सफेदाख ठीक करने का घहरेलू उपचार बताऊंगा आयरुविदिक दबा बताऊंगा सफेदाख यदि किसी की सरीर में एक बार हो जाएं तो उनका जीना बरबात कर देते हैं दोस्तों समाज में इसे जो एक गलत नजीर्या की नजर से देखा जाता है इन्हें छुवच्छूत की नजर से देखा जाता है लेकिन भाई यदि आप सफेदाख की समसर से परसान है त Mathsport यह सफफ दर था के नमसे जानती है लोगों में दुस्तों इसके प्रतीक ऐसा वैपार हो जाते हैं जिसके सरीर में हो जाया मस्टिस्थ में जहाँ भी कहीं भी हो जाएं तो फर जाएं उनके मस्टिस्थ में ऐसी उपाय आपको करना है तो दोस्तों इन्हें ठीक करने के लिए आपको पतंजली में एक दवा आता है नोट कीजिए पतंजली में दीववकाय कल्प तेल यहां यह आईल है इसका नाम पतंजली दीववकाय कल्प तेल है तो दोस्तों एक क्या करता है कि यह आपके सफेद दाग ह cricketुत है में सफेद अब हए तो आट डाली आघट रिमेंग य memorial काम करता है और वहां का लुकोरा की आप सफेद दाग हाथ पेरों का फटना जलना कटना घा होना सफेद दाग तो यह सारी तरह कि जितने भी तुछा समंधी समस्य है चर्मारोग समंधी समस्य है इसे पतंजली के यह तिल दिव विकाय काल पतिल ठीक करने का काम करता है यदि अब लगातार 6 महने यद 3 महने तक कि लगाते हो और आ आपको बता देतों इसके कीमत लगभग 132-133 रुपए में मिल जाएंगे जो कि बहुत सस्ते हैं और दोस्तों में इसके मुख्य बात करूं तो काफी सारी घटक से बना हुआ है इसमें गिलोंजिक तेल मिला हुआ है बावची तेल मिला हुआ है बाकुची है सत्यनासी है तो कई तरह कि इसमें जो तेल मिला हुआ है दोस्तों जो कि चर्मरों को खी करने का काम करता है तो आप बेज़ाओ को कि इनका प्रयोग करें इसका इस्तेमाल करें आपका जो है सफेता खीक हो जाएगा आप शिंता ना करें अचले मैं आपको खाने की चीज बता देता आपको दीव्यकाय कल्प ववटी का उप्योग करना है ठीक है दीव्यकाय कल्प ववटी के मैं आप घटा के बारे में बताता हूँ कि किस किस चीज से बना हुआ है तो दोस्तों जैसे कि पानवाण है इसमें पानवाण मिला हुआ है दारू हल्दी मिला हुआ है करंज मिला हुआ है आवला मिला हुआ है और गिलोय मिला हुआ है कुठी और सत्यनासी जो कि चर्मरों का रामबर्दवा है रस मड़िक्या है हल्दी है खैर है और नीम की इसमें जो पावडार मिला हुआ है मंजिट मिला हुआ है चीराइता द्रून कुस्पी कत्थ तो यह कई तरह के अच्छे हैं देखें मैं इसका एज बता देता हूं एक से लेकर के 18 वर्ष तक के अयों वाले लोगों को सिर्फ दिन में एक ही बार गोली लेना है ठीक है दूसरा 18 से लेकर के 65 उम्रतक वाले को दिन में दो गोली लेना है तो आप अपने एज के नुशाल ले सकते हूं अब इसका एता उन अब को बताते हूं तो आप एक सुबेसे खाली पोट लिजी और एक आप रात को खाली खाली पेट की मतला में दूस्तों आप खाना खाने के आधा घंटा पहले लेना है फिर आधा घंटा के बाद आप खाना खा सकते हो तो इससे क्या होगा दूस्तों इस टेबलेट को खाने से आपको इसी गुन गुने गर्मा पानी के साथ लेना है शुबे साम खाली पेट में आप ले सकते हूं तो इससे क्या होगा कि आपके जो है सफ़े दाग वाले हिस्से जितने भी आपके वहां से दाग हटने लगे दूसरा यदि आपके सेरीर में असुद्धी बना हुआ है रक्त के कारान ये किसी भी कारान से सफ़े दाग हुआ है उन कारणों को ठीक करने का का काम करेगा और यह अंदर जो है दोस्तों आपके सफे दा को भीत्री हिस्से से ठीक करने का काम करने लगता है मैं यहां पर आपको एक नंबर भी दे रहा हूं देख लीजिए पतंजली का नंबर है तो आप जो इस नंबर पर काल भी करके पूछ सकते हूं और दोस्तों चाहते हूं यह आप दोनों चीज को खरीदे तो आप एक खरीच सकते हूं मैं वीडियो की नीचे इसके टेपलेट रहेगा और एक आता है जो 60 टेपलेट रहता है एक आता है 80 टेपलेट रहता है तो मैं यहां पर आपको एक सोशाट वाली का लिंक दे रहा हूं अब वह यहां से परचेस कर साकते हूं चाहते तो आप जो दो डूश्तों बेफेखरे आउनलानी पतंजली श्टो ठीक है आपको सराब नहीं पीना है नहीं जादा मेची मसाले वाले सबजी खाना है नहीं जादा नमक वाले सबजी खाना है नहीं नीमान को प्योग करना है नीगू को प्योग करना है ठीक है तो इससे जो है आपके सफेद्दाग बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगा दोस्तो आप चाहते तो दालबाद खाई दालबादी बहुती अच्छा रहेगा सफेद्दाग वालों के लिए तो बहुती जल्दी सफेद्दाग को ठीक करने का काम करता है तो दोस्तो बस आज के लिए इत्था छोटा सा जानकारी उम्मीद करते हैं हमारे वीडियो आपको पसंद आ झालों ताम्स पर वर्चिंग